So hello everyone, welcome back to my YouTube channel online job Gyan. तो आज मैं आपको जो वैकेंसी की अपडेट लेकर के आया हूँ, ये वैकेंसी की अपडेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार, तो वीडियो को जरूर से एंड तक देखना। बट सबसे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई, तो जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको इस तरह की प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब की अपडेट अपने चैनल पर लाते रहता हूँ। ठीक है, तो आज मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताने वाला हूँ, यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे Income Tax Department जो कि मुंबई रीजन से आपको जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी दो सौ इक्यानवे पोस्टों के लिए। ठीक है, अब इसमें दोस्तों क्या है कि यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है बहुत ही कम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो अगर आपने यहाँ पे जो है टेंथ या फिर आपने जो है ट्वेल्थ या फिर आपने यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन या फिर आपने कोई डिग्री वगैरह कर रखी है, ठीक है, तो आप इसके लिए ज़रूर से फॉर्म भर सकते हैं। यह यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए बहुत ही ईजी तरीका है। मैं सारा इजी तरीका जो आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा, ठीक है, ए टू जेड आप यहाँ पे देखते रहेंगे पूरी वीडियो तो आपको सारी समझ आएगी। इससे पहले अगर आपने हमारे WhatsApp Channel ग्रुप या फिर हमारे Telegram चैनल ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो भाई जल्दी से जा कर के ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको सबसे पहले अपडेट मिलेगी हमारे यूट्यूब चैनल से पहले पहले। ठीक है, तो जल्दी से जा कर के ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताऊँगा, यहाँ पे आपको यहाँ पे जो आपको पोस्ट देखने को मिल रही है ना, इंस्पेक्टर की पोस्ट आपको देखने को मिल रही है, ठीक है, स्टेनोग्राफर की आपको पोस्ट देखने को मिल रही है, ठीक है, और यहाँ पे जो है टैक्स, टैक्स असिस्टेंट ऑफिसर की पोस्ट यहाँ पे देखने को आपको मिले, मिल जाएगी, एमटीएस की देखने को मिल जाएगी, मल्टीटास्किंग स्टाफ की, और यहाँ पे सीए की पोस्ट देखने को मिल जाएगी, ठीक है, कैंटीन अटेंडेंट की। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जो वैकेंसी है वो आपको देखने को यहाँ पे मिल रही है Income Tax Department के अंदर मुंबई रीजन से। तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। दो सौ इक्यानवे टोटल पद यहाँ पे निकाले गए हैं, जिसमें फॉर्म भरने की आपको जो लास्ट डेट देखने को मिलेगी उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस देखने को मिल जाएगी लास्ट डेट आपको, ठीक है। तो यार जरूर से आवेदन करना, इसमें बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, ज़्यादा फीस भी नहीं मांगी गई है, ना के मात्र जो है बराबर फीस है यहाँ पे। और इसमें आपका अगर आपका जो सिलेक्शन हो गया तो, तो भाई यहाँ पे बहुत ही बढ़िया आपको मौका मिल जाएगा और सैलरी भी बहुत ही तगड़ी आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, इसमें जो आपकी जो एज लिमिट है वो एज लिमिट पर मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो एज लिमिट होगी मिनिमम यहाँ पे अठारह वर्ष होगी और मैक्सिमम जो होगी वो यहाँ पे आपको तीस वर्ष यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी मैक्सिमम आयु। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ इसकी जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है ना, उसके थ्रू मैं आपको पूरी जानकारी बता देता हूँ कैसे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है एंड कैसे फॉर्म को सबमिट करना होगा। तो गाइज मैंने जो है डायरेक्टली यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ पे अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो Income Tax Department के अंदर जो वैकेंसी निकली है मुंबई रीजन, मुंबई रीजन से निकली है, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। एंड साथ ही साथ इसमें जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, देख सकते हैं यहाँ पे आपको इंस्पेक्टर की देखने को मिलेगी, ठीक है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, ठीक है, एंड यहाँ पे स्टेनोग्राफर एंड यहाँ पे टैक्स असिस्टेंट एंड यहाँ पे MTS multitasking staff and यहाँ पे जो है सीए।
कैंटीन अटेंडेंट की जो पोस्ट है वो निकाली गई है यहाँ पे। अब इसमें दोस्तों क्वालिफिकेशन आपकी जैसे कि आपने टेंथ ट्वेल्थ Graduation भी कर रखा है तो आप इस पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई भी कर पाएंगे। साथ ही साथ मैं यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ कि आपको यहाँ पे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है एंड यहाँ पे कौन कौन सी पोस्टों पर कितनी आपको सैलरी देखने को मिलेगी, सारी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। बट अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई तो जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। बात कर लेते हैं सबसे पहले इसके जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उसके बारे में। तो देखिए यहाँ पे जो इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होंगी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। इसकी जो डेट यहाँ पे ओपन, इसका जो जो Notification है वो यहाँ पे इशू हुआ है, यानी ओपन हुआ था, ठीक है, यानी कि डिक्लेयर जो हुआ है वो यहाँ पे बाईस बारह दो हज़ार तेईस को हुआ है, ठीक है। अब इसकी फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगी ऑनलाइन के माध्यम से वो यहाँ पे मिलेगी आपको उन्नीस एक दो हज़ार चौबीस, ठीक है, इसकी लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं इसकी जो वैकेंसी पोजीशन है उसके बारे में। तो देखिए यहाँ पे जो आपको वैकेंसी पोजीशन जो देखने को मिलेंगी, देख सकते हैं यहाँ पे जो इंस्पेक्टर की जो पोस्ट है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की, ठीक है, आईटीआई, ठीक है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, तो इसमें जो है चौदह पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। पे लेवल जो आपको देखने को मिलेगा लेवल सेवन्थ के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे देख सकते हैं चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति तक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे जो स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, स्टेनोग्रा स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की, ठीक है, इसमें आपको यहाँ पे देखिए चौदह सॉरी अठारह वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल रही है। इसमें लेवल आप देखते देख देख पाएंगे कि यहाँ पे लेवल फोर के अकॉर्डिंग यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक यहाँ पे देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे टीए की जो पोस्ट है टैक्स असिस्टेंट की, इसमें आपको एक सौ उन्नीस टोटल पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ इसमें लेवल फोर के अकॉर्डिंग यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के इक्यासी हज़ार सौ तक देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे पे लेवल। एंड यहाँ पे जो आपको पोस्ट देखने को मिल रही है ना एमटीएस की, मल्टी टास्किंग स्टाफ की, इसमें आपको एक सौ सैंतीस टोटल पोस्ट आपको देखने को मिल रही हैं, जिसमें लेवल वन के अकॉर्डिंग अठारह हज़ार रुपये से लेकर के छब्बीस छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो फिफ्थ वैकेंसी है कैंटीन अटेंडेंट की, इसमें आपको तीन वैकेंसी देखने को मिलेंगी। लेवल फर्स्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका जो पे लेवल होगा वो यहाँ पे अठारह हज़ार रुपये से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी यहाँ पे बताई गई है दो सौ इक्यानवे टोटल पोस्ट यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगी। एंड यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगी सारी डिटेल्स वो आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हो। पूरा Notification का लिंक मैं आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और मैं पिन कमेंट भी कर दूंगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में। तो गाइस यहाँ पे हम बात करें सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो आपको यहाँ पे सारी की डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। पर्सनल ट्रेनिंग वगैरह जो आपके उसके अकॉर्डिंग है वो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स में यहाँ पे बताया गया है, तो एक बार यहाँ पे चेक कर लेना, जरूर से यहाँ पे पढ़ लेना, तभी आपको यहाँ पे पूरी समझ आएगी, ठीक है दोस्तों। एंड उसके बाद यहाँ पे सारी डिटेल्स को बताने के बाद यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे डिटेल्स को बताया गया है। एंड यहाँ पे जो है स्पोर्ट्स मैन पर्सन के लिए भी यहाँ पे आपको जो रिक्रूटमेंट्स है वो निकाले गए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। सारी की सारी डिटेल्स को यहाँ पे इन, इनके लेवल के अकॉर्डिंग भी बताया गया है। एंड अगर हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको देखिए पहले तो यहाँ पे आपको जो पोस्ट है वो पोस्ट के लिए बताया गया है, इनकी जो एज लिमिट आपकी क्या देखने को मिलेगी वो एज लिमिट भी यहाँ पे आप देख पाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे नेम ऑफ द पोस्ट, यहाँ पे इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की जो पोस्ट निकली है, इसमें आपकी जो अठारह से लेकर के तीस वर्ष तक की जो एज है वो यहाँ पे होनी चाहिए। स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट आपको देखने को मिलेगी इसमें अठारह से लेकर के सत्ताईस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। और टैक्स असिस्टेंट की जो पोस्ट आपको देखने को मिलेगी इसमें अठारह से लेकर के सत्ताईस वर्ष के बीच होनी चाहिए। एमटीएस की जो पोस्ट है इसमें अठारह से पच्चीस होनी चाहिए, ठीक है। सीए यानी कैंटीन अटेंडेंट की जो पोस्ट है इसमें अठारह से पच्चीस वर्ष तक यहाँ पे होनी चाहिए। तो गाइज यहाँ पे जो है आपको एज रिलेशन भी देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपको एज रिलेशन है वो देखने को मिलेगा, जो कि आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे आपको स्पोर्ट्समैन पर्सन के लिए यहाँ पे आपको पाँच वर्ष का देखने को मिलेगा एंड टेन ईयर आपको देखने को मिलेगा S C S T candidates के लिए, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। एंड साथ ही साथ नीचे आओगे तो इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको जो पोस्ट दे रखी है, जो पहली पोस्ट है आईटीआई यानी इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की, जो इसमें जो है क्या है कि देखिए यहाँ पे आपको डिग्री होनी अनिवार्य है, ठीक है, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से यहाँ पे आपकी डिग्री होनी चाहिए, ठीक है ना, तब आप इसके लिए यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट आपको देखने को मिल रही है इसमें ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, ठीक है, किसी भी बोर्ड से। और टैक्स असिस्टेंट की जो पोस्ट निकली है इसमें भी यहाँ पे डिग्री होनी अनिवार्य है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। एमटीएस की जो पोस्ट आपको देखने को मिलेगी इसमें आपको मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ पास होना चाहिए और कैंटीन अटेंडेंस के लिए भी अगर आपने टेंथ पास कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इसमें एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी जो रहेगी दो सौ रुपये आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसमें जो ऑनलाइन के माध्यम से ही आपकी जो फीस है वो आपको देखने को मिलेगी। ऑनलाइन के माध्यम से आपको फॉर्म भरना होगा, वरना आपका जो फॉर्म अगर फीस नहीं करोगे तो आपका इनकम्प्लीट माना जाएगा और रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इनके इंस्ट्रक्शंस वगैरह एप्लीकेशन वगैरह यहाँ पे दे रखे हैं, तो इनके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कैसे आपको भरना है पूरी डिटेल्स को यहाँ पे बताया गया है कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को भरना होगा। जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पे आपकी मेल आईडी भी यहाँ पे प्रोवाइड करा रखी है, तो मेल आईडी के थ्रू भी आप यहाँ पे अपने डिटेल्स को यहाँ पे सबमिट कर पाएंगे, पूरी डिटेल्स को यहाँ पे आप भेज पाएंगे, ठीक है ना।
और इसमें जो आपको एप्लीकेशन जो जो वेबसाइट दे रखी है, ये वेबसाइट है, इस पर जाकर के आप पूरी इन्फॉर्मेशन भी और अधिक जानकारी यहाँ पे आप पूरी ले पाएंगे। तो इनकी जो एडिशनल इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं वो आपको यहाँ पे देखने को जो है मिल जाएंगे, पूरी डिटेल्स आप यहाँ पे देख पाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें आवेदन कैसे करें। तो आवेदन करने के लिए देखिए यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स को बताया गया है और मैं आपको इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, इसका जो नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख पाएंगे बाईस बारह दो हज़ार तेईस के लिए नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है, ठीक है, एमटीएस पद के लिए। अब जैसे ही यहाँ पे आप, आप क्लिक करेंगे आपके सामने पूरे जो नोटिफिकेशन है वो खुल के यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये देख सकते हैं ये ऑफिशियली यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन हो चुका है, जो कि आप देख पाएंगे बाईस बारह दो हज़ार तेईस के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स जो है देखने को मिल रही होगी और कौन-कौन सी पोस्टों के लिए किया गया है तो लास्ट डेट भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। और जो मैंने आपको पोस्ट बताई थी वही पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, सैलरी भी आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। इसमें कैसे फॉर्म को भरना है, इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया कैसे रहेगी, ठीक है, तो ये सिलेक्शन क्राइटेरिया भी आपको यहाँ पे बताया गया है पूरी डिटेल्स के साथ साथ। आप पूरा मैं नोटिफिकेशन का लिंक इसका पीडीएफ का आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के चेकआउट कर लेना, ठीक है, या फिर मैं पिन कमेंट भी कर दूंगा, वहां से जाकर के अभी चेकआउट कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप नेशनलिटी जो सिटीजन होनी चाहिए वो यहाँ पे इंडिया की ही होनी चाहिए, बाहर की नहीं होनी चाहिए कहीं पे भी, तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे देखिए कैसे अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे पूरी डिटेल्स को बताया गया है कैसे कैसे फॉर्म को सबमिट करना है। एंड यहाँ पे नीचे आओगे तो पूरी डिटेल्स भी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब इसमें बात करते हैं अप्लाई कैसे करें। तो देखिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको रजिस्टर का जो बटन दिख रहा है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड then यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम दे रखा है, यहाँ पे आपका मिडिल नेम एंड यहाँ पे आपका last name, Aadhaar card number and mobile number, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालने के बाद इस पर आपको क्लिक करना है एंड गेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करोगे आपके सामने एक मोबाइल नंबर का या फिर मेल आईडी के थ्रू यहाँ पे ओटीपी पहुंच जाएगा, उसे आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से जो है पूरे फॉर्म को आप सबमिट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे पूरा हाईलाइट करके बता दिया है और आपको दिखा भी दिया है। तो आई होप आपको यहाँ तक सारी समझ आ गई होगी। अगर आपका फिर भी कोई डाउट वगैरह हो, किसी प्रकार का कोई कमेंट हो, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और मैं आपको वहाँ पे भी रिप्लाई दे दूंगा। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई, जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपके सभी के जितने भी कमेंट्स करते हो सभी कमेंट्स के रिप्लाई देता हूँ मैं। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।